हेलो गुड मॉर्निंग नमस्कार, मैं अवधेश दीक्षित आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। तो बज चुके हैं सुबह के आठ, स्टार्ट करते हैं अपनी इस बेहतरीन सी सीरीज़ को। पुराने सेशन अगर आपको इस सीरीज़ के देखने हैं तो वो आपको डिस्क्रिप्शन में Playlist में मिल जाएंगे, वहाँ देख सकते हैं। और जितने भी क्वेश्चंस हम कर रहे हैं उसकी पीडीएफ आपको अपने Telegram Channel पर मिल जाएगी, इसे ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। तो कुछ स्टूडेंट्स जानना चाह रहे थे कि मेरे जो बैचेस अनअकैडमी प्लस पर चल रहे हैं वो किस टाइम पर चल रहे हैं। तो भाई बैचेस का टाइम है Monday to Friday, Monday to Friday morning ten A M, सुबह सवेरे जल्दी उठकर, ठीक है। अच्छा देखिए, कुछ फीस में चेंज आने वाला है, कुछ हो सकता है फीस इंक्रीज वगैरह हो रही है। अगर आप तैयारी शुरू करें और कोई भी पेड कोर्स करने लेने की सोच रहे हैं तो अनअकैडमी प्लस एक सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। रीज़न बीइंग कि जितने भी आप यूट्यूब पर एजुकेटर्स देख रहे हैं उनमें से काफ़ी सारे आपको अनअकैडमी पर मिल जाएंगे। सबका डिफरेंट आपको पेड कोर्स न लेके एक सब्सक्रिप्शन में सब इंग्लिश मैथ रीजनिंग जीएस का एक पूरा कोर्स मिल जाएगा। आप किसी भी एजुकेटर का अगर कोड यूज़ करेंगे तो ये जितनी भी फीस आपको दिख रही है इसमें टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। मेरा जो रेफरल कोड है that is Dixit sir without any space. किसी का भी आप कोड यूज़ कर सकते हैं किसी भी सब्सक्रिप्शन के लिए, एसएससी, रेलवे, बैंकिंग, किसी के लिए भी। That is just to know हाँ भाई कि कितने, किस एजुकेटर को कितने स्टूडेंट्स फॉलो कर रहे हैं, है ना, या उसके थ्रू कितने स्टूडेंट्स अपना प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर रहे हैं। That is just to know that. बाकी फीस वगैरह आपको पता है, आप देख लें, कुछ दो चार पाँच दिनों में प्राइस हाइक वगैरह होगा। चलिए तो अब हम आते हैं अपने मुद्दे की बातों पर, सवाल की प्रक्रिया शुरू करते हैं। चलिए पहला सवाल आपके सामने ये है, वीडियो को पॉज करिए, फटाफट से सवाल को ट्राई करिए। देखिए क्या कह रहा है आपसे सवाल, कह रहे हैं सेक की पावर सिक्स थीटा माइनस टेन की power six theta minus three sec square theta tan square theta. भाई काफी लंबा चौड़ा सवाल है। ट्रिग्नोमेट्री में हमने क्या बात डिस्कस करी है, आपने कहीं भी पढ़ा होगा, यही बात आपको बताई गई होगी कि जैसे ही मैं ये देख रहा हूं इसकी वैल्यू क्या है, सारे ऑप्शंस देखो न्यूमेरिकल है, यानी मैं थीटा की कोई भी वैल्यू डाल सकता हूं। सबसे पहले मैं कोशिश क्या करूंगा कि भाई थीटा की ऐसी वैल्यू डालूं कि ज्यादा से ज्यादा जीरो हो जाए, नॉट डिफाइंड नहीं जीरो। अच्छा टेन थीटा मुझे जीरो करना है तो जीरो डाल देते हैं और टेन थीटा जीरो हो जाएगा। अच्छा सेक किसका उल्टा होता है, सेक कॉस का उल्टा होता है, उससे क्या ही करें, अब टेन जीरो हो गया तो ये वाला पूरा पार्ट भी जीरो, जीरो पर साइन भी जीरो हो गया, साइन भी जीरो हो गया। सेक, सेक मतलब कि वन, कॉस, अच्छा वाइट लेते हैं, सेक जीरो इज वन और one plus one is two divided by cos zero is one और प्लस टू इज थ्री। तो ये आ गया आपका answer, two by three is the correct answer. Value putting करते वक्त बस ये सोचना है कि सवाल का जो न्यूमरेटर का, सवाल का जो डिनोमिनेटर है वो जीरो ना हो जाए, तो ऑप्शन सेम ना हो जाए, ठीक है। चलिए देखिए ये सवाल क्या कह रहा है, if x and y are the two digits of the number seven three four seven x y such that the number is completely divisible by eighty, then what is the value of x plus y. अच्छा ओके ओके, यहाँ पर इंग्लिश और हिंदी में जो है बिल्कुल अलग अलग हो गया है, इसकी हिंदी नहीं है, इसकी इंग्लिश नहीं है, ठीक है कोई बात नहीं है, जो आपको पीडीएफ मिलेगी उसमें मैं ये सही करवा दूंगा। अभी ये सवाल को इंडिविजुअली देख लेते हैं, पहला सवाल देख लेते हैं ये, दूसरा फिर ये देख लें। कह रहा है एक्स और वाई जो है वो दो डिजिट है किसकी, seven four sorry three four seven x y की।
इस तरीके से कि वो कंप्लीटली 80 से डिवाइड हो जाता है तो हमें x plus Y की वैल्यू बतानी है। कंप्लीटली किससे डिवाइड हो रहा है? 80 से। आप ये बात जानते हैं कि अगर कोई भी नंबर के एंड में ज़ीरो है, अब आप उसे किसी से भी मल्टीप्लाई करोगे तो जो नया नंबर आएगा उसके पीछे भी ज़ीरो होगा। तो भाई three four seven x y अगर एट्टी से डिवाइड हो रहा है, यानी वाई की वैल्यू तो कितनी आ गई? ज़ीरो आ गई। अब आगे देखिए, अब 80 से डिवाइड होने का मतलब 8 इंटू में 10 से डिवाइड होना, तो 8 से भी डिवाइड हो रहा है, 10 से भी डिवाइड हो रहा है। अच्छा, आपने ये बात जानते हैं कि अगर कोई नंबर दो से डिवाइड हो रहा है तो टू की पावर वन है, टू मतलब कि टू की पावर वन, तो आप लास्ट की एक डिजिट देखते हैं। फिर टू की पावर टू यानी कि अगर फोर से कोई नंबर डिवाइड हो रहा है तो लास्ट की टू डिजिट देखते हैं। इसी तरीके से टू की पावर थ्री यानी कि एट यानी कि लास्ट की तीन डिजिट देखेंगे, यानी कि सेवन एक्स और ज़ीरो, ज़ीरो मिल गया वाई की वैल्यू। ये किससे डिविजिबल होगा? एट से। तो मैंने कहा यार एक्स की वैल्यू डालना शुरू करते हैं, one two three four five six seven eight nine और ज़ीरो, यही वैल्यू डालेगी। सेवन हंड्रेड तो एट से डिवाइड नहीं हो रहा, वन डालोगे तो इकहत्तर भी एट से डिवाइड नहीं हो रहा, टू डालोगे तो सेवेंटी टू डिवाइड हो जा रहा है। सेवेंटी टू क्या हो रहा है? सेवेंटी टू डिवाइड हो जा रहा है, यानी एक्स की वैल्यू टू हो जाएगी और वाई की वैल्यू ज़ीरो, यानी आंसर हो गया हमारा टू। अच्छा, क्या यहाँ पर एक्स की वैल्यू वन टू के अलावा कोई और होती? अब देखो सेवेंटी टू के बाद अगला नंबर जो डिवाइड होता है वो होता है एट्टी, तो यहाँ पर एट एट्टी बना ही नहीं सकता मैं, सेवन है, यहाँ पर कुछ और ही आएगा, seventy two, seventy three, seventy four, यानी कि यहाँ पर केवल टू ही वैल्यू जो है वो पॉसिबल होगी। कुछ सवाल ऐसे होते हैं, कहता है find the least value of x plus y. बात को समझना आराम से, समय अपने पास पूरा है। कह रहा है find the least value of x plus y, तो उस केस में क्या होता है, एक्स की दो वैल्यू पॉसिबल हो पाती है। एक तो पहले कोई हो गया, मान लो मैं कहता ये नंबर फोर से डिविजिबल है, लेटेस्ट से किससे डिविजिबल है, मान लो ये नंबर फोर से डिविजिबल है, तो यहाँ पर 72 भी डिवाइड हो जाता, 76 भी हो जाता। तो 72 और 76 तो हम उसमें से टू लेंगे, एक्स की वैल्यू टू लेते ना कि सिक्स लेते। बात क्लियर है? आ जाइए अब फिर से आप वीडियो को पॉज करिए और हिंदी वाले सवाल को देखिए। सभी अंग्रेजी वालों को इतनी हिंदी तो आती है ना। देखो क्या कह रहा है, कह रहा है एक परीक्षा जिसमें पूर्ण अंक 500 थे, यानी टोटल मार्क्स एक एग्जाम में 500 था, मैक्सिमम मार्क्स आप ला सकते हो 500। ए ने बी के कंपैरिजन में 25% अधिक अंक प्राप्त किए। किसके कंपैरिजन में? बी के। 25% का मतलब वन बाई फोर, तो इसको फोर मिला तो इसको मिला होगा एक ज्यादा, वन बाई फोर यानी एक अधिक। आगे क्या कह रहा है, बी ने सी की तुलना में 60% अधिक प्राप्त किए, तो 60% का मतलब 60 बाई हंड्रेड यानी सिक्स बाई टेन यानी कि थ्री बाई फाइव, यानी कि अगर सी के फाइव नंबर आए तो इसके आगे हमारे एट, आगे डी भी है। और कह रहे हैं सी ने डी की तुलना में 20% कम अंक प्राप्त किए, यानी कि 20% का मतलब वन बाई फाइव, किसके कंपैरिजन में, डी के कंपैरिजन में, इसको फाइव मार्क्स मिले तो इसको फोर मिले।
अब आ जाइए आगे, यानी इसके फाइव हैं तो इसके फोर हैं, आठ हैं तो पाँच हैं, चार हैं तो पाँच है। क्लियर है? देखो हमने एक बार डिस्कस करी है कि जब भी आपको ratio A B C D का रेशियो निकालना है तब क्या करना है, उसको पकड़ो जो जोड़ रहा है। जैसे यहाँ पर बी ए और सी को कनेक्ट कर रहा है, यहाँ पर सी बी और डी को कनेक्ट कर रहा है, तो जो चीज़ ज्वाइन कर रही है वो दोनों चीज़ें सेम होनी चाहिए। अब कई स्टूडेंट्स ना यहाँ पर ये ट्रिक लगाते हैं, उन्हें ये ट्रिक लगती है यार ये बहुत बढ़िया ट्रिक है। अरे उन मूर्ख स्टूडेंट्स के लिए जिनको कुछ समझ में नहीं आता है या हमें बेवकूफ़ बना दिया जाता है कि ये बढ़िया तरीका है, five into eight into four करोगे, eight into four into four करोगे, एग्जामिनर को भी पता चल चुका है कि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे करते हैं, तो देखो उसने कितना काम बढ़ा दिया। अरे आप सीधे सीधे ऐसे चलो कि जो चीज़ सेम है, जो चीज़ लिंक कर रही है उसको सेम बनाओ। देखो बी में ऊपर फोर है, नीचे एट है, लिंक कर रहा है तो दोनों का एलसीएम कितना, एट, यानी ये भी एट होना चाहिए था, तो ऊपर टू से मल्टीप्लाई, ये भी टू से मल्टीप्लाई, एग्जाम में सीधे लिखते दस, ये आठ हो गया, ये आठ हो गया, अब ये पाँच हो गया। अब अगर ये पाँच हो गया, हम इस तरीके से आगे बढ़ रहे हैं तो अब हम इनमें चेंजेस नहीं कर सकते। ये फाइव है तो अब ये फाइव ही करना है, इसको अब फाइव ही बनाना पड़ेगा। इसको फाइव बनाने के लिए इंटू में five divided by four, into में फाइव डिवाइडेड बाई फोर, ये तो फाइव बन ही चुका है, ये कितना आ गया, ये आ गया आपका twenty five by four. Clear है? अब एक बात क्या है, अब नीचे वहां पे मुझे फोर दिख रहा है, साफ सुथरा नहीं दिख रहा है, तो नीचे से फोर हटाने के लिए सबको फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। यानी ए के अगर 40 नंबर आए तो बी के 32 आए, सी के आगे 24 से मल्टीप्लाई करते जा रहा हूँ और डी के आगे 25। अब आ जाते हैं हम वापस अपने सवाल पर। सवाल कह रहा है कि अगर ए को 80% मार्क्स मिले हैं, यानी कि 40 रेशियो की वैल्यू कितनी है, 80%, तो बताइए डी को कितने मार्क्स मिले, तो डी को मिले कितने परसेंटेज में, तो डी को मिले होंगे 50%। आप ऐसे कर सकते हैं। अब कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर टाइम कैसे ज़्यादा लगा देंगे, वो कहेंगे सबसे पहले कि यार 80% का मतलब कितने नंबर, तो 400 नंबर हो गए, तो 40 मतलब कि 425 का मतलब कि 250, 10 टाइम्स हो रहा है, तो 250 500 का कितना है, वही 50%। अरे मेन बात देखिए, परसेंटेज निकालो चाहे मार्क्स निकालो, बात तो वही है, क्योंकि ये तो दोनों के लिए सेम है। अगर ए के नंबर 500 में से आ रहे होते, डी के 400 में से आ रहे होते, तब बात अलग थी, लेकिन यहाँ पर तो वही रहेगा। क्लियर है? क्योंकि बेस सेम है, बेस 500 ही। क्लियर है? तो एक में हमने दो सवाल देख लिए। चलिए अगले सवाल पर बढ़ते हैं। आसान सुंदर सवाल है, करते जाइए, हो जाएगा। कह रहा है the average of 24 numbers is 56, 24 नंबरों का एवरेज कितना 56 है। पहले 10 का एवरेज उसने बता दिया, अगले 11 का भी बता दिया है, और अगले तीन जो नंबर है बाईसवां, तेईसवां, चौबीसवां, उनका जो रेशियो है वो भी बता दिया। एवरेज बता देना 22 और 24। दो तीन स्टेप हमें वो कंफ्यूज करना चाह रहा है और कुछ नहीं है। देखिए अब यहाँ पर 24 कई तरीके, यहाँ पर दो तरीके, एक तो गया हमारा ट्रेडिशनल मेथड और एक हमारा हो जाएगा नेट डेविएशन। एग्जाम में आपको 10 से 15 सेकंड में डिसाइड कर लेना कि किससे जाऊँ। जैसे मैंने यहाँ पर नेट डेविएशन सोचा, लेकिन वहाँ पे कैलकुलेशन मुझे ज़्यादा दिख गई कि वहाँ मुझे देखना पड़ेगा कि 10 नंबर्स हैं और 56 से हर एक नंबर कितना अधिक है। यहाँ पर एवरेज 56 है, वहाँ पर एवरेज 71.7 है, माइनस करना पड़ेगा। फिर ये 10 नंबर्स हैं, फिर जितना भी सम आएगा, फिर हम देखेंगे कि ये जो अगले 11 नंबर है 42, ये एवरेज कितना कम है 14, 14 को फिर 11 से मल्टीप्लाई करो तो कैलकुलेशन उतनी हो जा रही है। तो इससे अच्छा हम ये कर लेते हैं, जो तीन नंबर हमारे बच गए, जो तीन नंबर बच गए उनका हम सम निकाल लें। तो 56 इंटू में 24 करना है, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, फाइव फोर जा ट्वेंटी प्लस टू ट्वेंटी टू, और इसका आधा टू से मल्टीप्लाई करते वक्त ये आ गया आपका 112, ये आ गया फोर फोर थ्री वन, यानी इन सब का सम तो वन थ्री फोर फोर है। पहले 10 का average seven one seventy one point seven, तो सम तो सीधे दिख गया 717, और उसके बाद 11 का नंबर, ग्यारह का एवरेज 42 है, तो ये हो जाएगा फोर फोर्टी टू फोर्टी टू, यानी कि फोर सिक्सटी टू। कितना आ गया, सात और दो नौ, छः और एक सात, और ये हो गया सात और चार ग्यारह। माइनस करने पे कितना आ गया, ये आ गया आपका पाँच, यहाँ बचा तीन तेरह, ये हो गया छः, यहाँ पे बचा दो, ये हो गया वन सिक्सटी फाइव। यानी इन तीन नंबर का सम 165 है। अब वो तीन नंबर क्या क्या है, तो देखो उनका रेशियो मुझे दिया हुआ है, यहाँ पर 12 है, यहाँ पर 3 है, यहाँ पर 2 है, तो सबको 12 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, नीचे की गंदगी साफ हो जाएगी। तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, थ्री फोर जा ट्वेल्व, और ट्वेल्व से ट्वेल्व गया तो फाइव आ गया। यानी तीन नंबर का रेशियो कितना है, छः चार और पाँच, यानी ये 165 कितने रेशियो की वैल्यू है, ये 15 रेशियो की वैल्यू है। क्लियर? एग्जाम में क्या आपको एक ही चीज को बार बार नहीं लिखना है। ये 15 रेशियो की वैल्यू है, वो कह रहा है बताइए पहले, यानी ट्वेंटी सेकंड बोल रहा होगा, ट्वेंटी सेकंड और ट्वेंटी फोर्थ, यानी पहले और तीसरे का इसका एवरेज बता दो। तो इन दोनों का एवरेज कितना, छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह का आधा साढ़े पाँच कह लो, नहीं तो इलेवन बाई टू ऐसे लिखना है, ऐसे लिख लो। अब यहाँ से कितना आ गया, ये आ गया आपका फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है, ये आ गया आपका फाइव पॉइंट फाइव। अब उसके बाद पाँच से गया ये तीन बार और पाँच से गया ये वन पॉइंट वन टाइम, तीन से काटा थ्री फाइव या फिफ्टीन, थ्री या फिफ्टीन, फिफ्टीन फिफ्टी फाइव, और फिफ्टी फाइव इंटू में इलेवन कितना हो जाएगा, fifty five plus fifty five, तो ये आ गया पाँच शून्य छः सिक्सटी, और यहाँ पर आ जाएगा पॉइंट सिक्सटी पॉइंट फाइव जो है इसका करेक्ट आंसर हो गया। क्लियर है? काफ़ी स्टेप्स होगी, पहला तीनों डिजिट का सम निकाला, फिर हमने सिंगल डिजिट भी निकाल सकते थे, दो का डिफरेंस भी पूछ सकता था उसने, उसे हमसे दो का एवरेज पूछ लिया। क्लियर? आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर।
हाँ ये सवाल थोड़ा सा ठीक है, आराम से सोचना यहाँ पर एक छोटी सी बात को हम डिस्कस भी कर लेते हैं। देखिए, एक बात को समझिए, दो रेगुलर फिगर तो आप पहले सवाल को ट्राई कर लेना। दो रेगुलर पॉलीगन्स हमेशा, पॉलीगन कह लो, फिगर कह लो, कुछ भी, दो समबहुभुज पॉलीगन है, दो समबहुभुज हमेशा सिमिलर होते हैं। सिमिलर होते हैं तो क्या करेंगे? सिमिलर होने का मतलब अगर उनकी साइड का रेशियो ए बी है, रेगुलर मतलब सारी साइड्स बराबर, तो अगर उनकी साइड का रेशियो ए बी है तो उनके जो एरिया का जो रेशियो हो जाएगा वो स्क्वायर हो जाएगा, A square ratio B square. ये छोटी सी बात है। इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल, एक समबाहु त्रिभुज हमेशा दूसरे समबाहु त्रिभुज यानी दूसरे इक्विलेटरल ट्रायंगल के सिमिलर होता है। यानी कि एक स्क्वायर, चार साइड है, चारों बराबर है, एक स्क्वायर हमेशा एक स्क्वायर के सिमिलर होता है। अच्छा, इसी में मैं आपसे पूछूं, है ना, पेंटागन, हेक्सागन, सब दो रेगुलर पॉलीगन, दो regular polygon same number of side के, सेम नंबर ऑफ साइड के हमेशा सिमिलर होते हैं। जैसे एक और छोटी सी बात मैं कह रहा हूँ, दो स्क्वायर की साइड का रेशियो कितना है, वन और टू है। दो स्क्वायर की साइड का रेशियो वन टू है तो उनके एरिया का रेशियो वन रेशियो फोर हो जाएगा, वन का स्क्वायर टू का स्क्वायर। लेकिन कभी भी ये गलती ना हो जाए, एक ट्राइंगल है, इक्विलेटरल ट्राइंगल है, उसका, उसकी साइड एक है और इसकी साइड दो है, तो इनके एरिया का रेशियो निकालने के लिए आपको फॉर्मूला का यूज करना ही पड़ेगा। यहाँ पर गलती मत कर देना जल्दबाजी में, एक चार। एक बात और मैं पूछना चाहूंगा वो ये है कि क्या एक सर्कल हमेशा दूसरे सर्कल के सिमिलर होता है क्या? वो तो पॉलीगन नहीं है, लेकिन एक सर्कल हमेशा दूसरे सर्कल के हमेशा जो है सिमिलर रहता है, क्योंकि यहाँ पर सब कुछ रेडियस पे डिपेंड करता है। अगर आप गूगल पर सर्च करके देखेंगे तो ये जो है बड़ा ही कॉन्ट्राडिक्टरी सवाल है कि रेगुलर पॉलीगन है सर्कल या नहीं है, मतलब कि सर्कल पॉलीगन है या नहीं है, ये बड़ा कॉन्ट्राडिक्टरी सवाल है। कई जगह आपको देखने को मिलेगा कि सर्कल जो है वो पॉलीगन होता है, कई जगह ये भी कहा जाएगा कि सर्कल पॉलीगन नहीं होता। कोई कह देता है सर्कल जो है एक पॉलीगन है जिसमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ साइड्स है और हर साइड की जो लेंथ है वो एक पॉइंट के बराबर है। ठीक है, तो मेन बात हमने यहाँ पर छोटी-छोटी सी डिस्कस कर ली। अब आ जाते हैं हम अपने सवाल पर। कह रहा है कि the diagonal of a square A, एक स्क्वायर ए है, एक स्क्वायर है, उसका जो डायगोनल है वो ए प्लस बी है। इसका डायगोनल हमें उसने बता दिया ये ए प्लस बी है। आगे कह रहा है what is the area of the square drawn on the diagonal of square B. एक स्क्वायर बी के डायगोनल पे जो हम एरिया, एक ट्राई, रेक्टेंगल बनाएंगे, क्या कह रहा हूँ, रेक्टेंगल नहीं स्क्वायर, एक स्क्वायर बनाएंगे, उसका एरिया कितना होगा अगर स्क्वायर बी का जो एरिया है वो दुगना है स्क्वायर ए के। अब देखो दूसरा जो स्क्वायर होगा वो कह रहा है कि इन दोनों के, इन दोनों के एरिया का रेशियो एक दो है, यानी इस, इनकी जो साइड है उसका रेशियो वन टू होगा, इनकी जो हाइट है उसका रेशियो वन, सॉरी अगर एरिया का रेशियो वन टू है तो साइड का रेशियो क्या, रूट ले लो, वन रेशियो रूट टू होगा, यानी इसके डायगोनल का रूट टू टाइम्स, यानी डायगोनल का रेशियो भी यही होगा, साइड का रेशियो ये है तो।
यानी इसका जो डायगोनल है वो कितना हो जाएगा? Root two times of A plus B. अब वो कह रहा है कि यार इस इस साइड को मैंने एक स्क्वायर मान, एक साइड, इस साइड को मैंने एक स्क्वायर की साइड बना के एक स्क्वायर बना दिया। स्क्वायर जैसा दिख तो नहीं रहा है, मगर मान लो ये एक स्क्वायर है। इस स्क्वायर का एरिया बताओ, तो यानी साइड का स्क्वायर, तो रूट टू इंटू में रूट टू तो टू आ जाएगा और ए प्लस बी का स्क्वायर हो जाएगा। तो आराम से आगे बढ़ते आना, खत्म। क्लियर है? एग्जाम में इतना सब कुछ करते नहीं, आप देखते हैं अच्छा एरिया का रेशियो कितना है, वन टू है, तो जो डायगोनल है वो रूट टू टाइम्स हो जाएगा, तो दिमाग में ही कर दिया root two times of A plus B, तो और पूरे का क्या कर देंगे स्क्वायर, तो उस पर बने हुए स्क्वायर का एरिया आ जाएगा। ठीक है, एक सवाल आ गया आपके पास अपना, इसका ट्रिग्नोमेट्री का। देखिए यहाँ पर भी एक हम इंपॉर्टेंट सी बात डिस्कस करेंगे और कमेंट सेक्शन में एक बात ये बताते जाना कि अगर मैं हर एक सवाल जो भी मुझे थोड़ा सा अच्छा लग रहा है उसके अगर कंसेप्ट पर डिस्कस कर रहा हूँ तो वो चलता जाए, वो मतलब उसी को कंटिन्यू करें या सवाल को जल्दी जल्दी बस निपटा दिया जाए, क्योंकि जिसको आगे बढ़ना है पूरा कंसेप्ट पता है वो स्किप कर देना। ठीक है, तो मेरे हिसाब से थोड़ा डिस्कस करते हुए चलते हैं। ये कह रहा है twelve cos square theta minus two sine square theta plus three cos theta की वैल्यू थ्री है, तो बताइए cosec theta plus sec theta divided by tan theta plus cot theta की वैल्यू क्या होगी। समझिए, इस सवाल को करने के मेरे पास दो तरीके हैं। पहला है आइडेंटिटी यूज कर लूं मैं क्या, यहां पर कॉस दिख रहा है, यहां पर कॉस है, साइन अकेला तो है नहीं, यानी कि मैं साइन स्क्वायर थीटा को रिप्लेस कर दूं किससे, कॉस स्क्वायर थीटा से, यानी one minus cos square theta लिख दूं साइन स्क्वायर की जगह, तब मेरी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी। वहां से सॉल्व करने पर मेरे को कॉस थीटा की कुछ वैल्यू पता चलेंगी, हो सकता है दो वैल्यू पता चल जाए, उनमें से एक पॉजिटिव हो एक नेगेटिव हो। ठीक है, और मुझे नहीं पता, अब अब समझते हुए जाना, यहाँ से क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनी, कॉस थीटा की दो वैल्यू पता चली, एक पॉजिटिव है मान लो एक नेगेटिव है। अब जो पॉजिटिव वैल्यू होगी उसमें भी दो कंडीशन हो सकती है। पहली कंडीशन ये हो सकती है कि कॉस थीटा की वैल्यू वो कब होती है मुझे ये पता हो, तो अगर पता होगा तो मैं यहाँ पर पुट कर दूंगा सीधे थीटा की वो वैल्यू। दूसरी कंडीशन हो सकती है कि मुझे ना पता हो, है ना, और नहीं पता होता है तो क्या करते हैं, एक राइट एंगल ट्राइंगल बना लेते हैं, इसको थीटा मान लेते हैं और उस साइड को पुट कर देते हैं और तीसरी साइड निकाल के फिर वो साइड वहां पे पुट कर देते हैं। दूसरा मेरे पास ये है कि हो सकता है कि थीटा की कोई वैल्यू यहाँ सेटिस्फाई कर जाए, यानी वैल्यू पुटिंग, लेकिन वैल्यू पुटिंग में सीधे वहां नहीं कर सकता, पहले वो जो वैल्यू वो मेरे को यहाँ सेटिस्फाई करनी होगी। अब कैसे कम टाइम में करें, याद रखना कभी भी आपको इस तरीके की फॉर्म मिल रही है जहां पर आपको स्क्वायर दिख रहा है, तो बस एक छोटी सी बात सोचो, छोटी सी एक बात को सोचिए कि यार यहाँ पर कॉस थीटा है, यानी कि अगर कॉस थीटा में रूट वाला पार्ट रहा, अगर कॉस थीटा में रूट वाला पार्ट रहा तो हमारा ये इक्वेशन सेटिस्फाई नहीं हो पाएगी। क्यों? अगर साइन में रूट हुआ स्क्वायर की वजह से हट जाएगा, कॉस में रूट हुआ तो स्क्वायर की वजह से हट जाएगा, लेकिन यहाँ पे नहीं हटेगा, यानी ये कभी भी इस थ्री के इक्वल नहीं हो पाएगा। अब सोचो हमारे पास ऑप्शन क्या है कि मैं कौन कौन सी थीटा की वैल्यू चेक कर सकता हूँ। जीरो नाइन्टी तो इसने सीधे मना कर दिया, जीरो और नाइन्टी तो मना कर दिया, तो जीरो थर्टी फोर्टी फाइव समझते चलना, सिक्सटी नाइन्टी ये अपने पास पांच वैल्यू होती है, जीरो नहीं होएगी, नाइन्टी नहीं होएगी, जीरो और नाइन्टी नहीं होगी, जीरो और नाइन्टी वैसे कभी भी सेटिस्फाई करेगी भी नहीं। जीरो पुट कर दोगे तो वन आ जाएगा और वन प्लस ट्वेल्व थर्टीन ये खत्म, और नाइन्टी इसलिए नहीं हो सकता कि नाइन्टी पे तो ये पूरा जीरो तो नेगेटिव वैल्यू नहीं आएगी। बचती है हमारे पास तीन वैल्यू, यहाँ पर भी रूट होता है, यहाँ पर भी रूट होता है one by root two, sixty में कॉस सिक्सटी में रूट नहीं होता है और कॉस थर्टी में रूट होता है अपना रूट थ्री बाई टू, और यहाँ पर होती है हाफ। यानी कि अगर यहाँ पर कोई वैल्यू पुट हो सकती है तो वो सिक्सटी होगी, सिक्सटी पे सेटिस्फाई होना चाहिए। देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, ट्वेल्व इंटू में हाफ का square is one by four minus two into में ये क्या है, ये है अपना रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर यानी थ्री बाई फोर और प्लस में आ जाएगा अपना थ्री इंटू में ये दो से गया ये दो बार, तो ये आ गया थ्री बाई टू माइनस का, तो ये कट गया और ये आ गया थ्री, और वो थ्री यहाँ पर सीधे सेटिस्फाई कर जा रहा है। इसका मतलब कि थीटा की अगर जो वैल्यू होगी वो सिक्सटी ही है, हमने सेटिस्फाई कर लिया, सिक्सटी वहां पे वैल्यू पुट कर दो। कोसेक सिक्सटी मतलब कि साइन सिक्सटी का उल्टा यानी कि two by root three, sec sixty मतलब कि सेक सिक्सटी हो जाएगा अपना टू यानी कि अपना कॉस सिक्सटी का उल्टा, टेन मतलब कि टेन सिक्सटी यानी कि रूट थ्री, और यहाँ पर आ गया आपका कॉट यानी कि वन बाई रूट थ्री। ठीक है, चलिए नीचे आपने एलसीएम ले लिया तो नीचे कितना आ जाएगा, रूट थ्री आ जाएगा, रूट थ्री से ये रूट थ्री कट जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा टू रूट थ्री और ये रूट थ्री इससे मल्टीप्लाई होने पर थ्री आ जाएगा, थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा, यानी ये पूरी इक्वेशन जो है ये two plus two root three divided by four, two common ले लोगे तो फोर कट जाएगा टू टाइम्स, बात समझ में आ रही है, टू कॉमन ले लिया ऊपर तो आ जाएगा वन प्लस रूट थ्री और नीचे आ जाएगा four, three plus one, two से गए टू टाइम्स, यानी आंसर होगा one plus root three by two, one plus root three by two. Clear है भाई सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा जी, तो यार ये सवाल तब करने की जरूरत नहीं क्योंकि पहले सवाल में यही वो सवाल था जो इंग्लिश हिंदी में दिक्कत थी। पीडीएफ में आपको सब सही मिल चुका होगा तो ये आगे छोड़ते हैं। अच्छा दी एंड भी हो चुका है तो इसी के साथ भाई ये सेशन भी होता है दी एंड। तो आपको सेशन कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, अच्छा लगा और लाइक कर सकते हैं, शेयर अगर अच्छा लग रहा है तो ना करो क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है और सिलेक्शन कम होता है, लेकिन जो डिसलाइक करते हैं वो फैला दो। ठीक है, चलिए भाई फिर मिलते हैं कल अगले सेशन में। टिल then हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और मेहनत करते रहिए।